पिर दोस्तों नमस्कार आज के इस वीडियो में हम हिंदी के एसे नियम पढ़ेंगी जिससे आप हिंदी सुध और सही लिख सकेंगी यह नियम इतने महत्यपूर्ण हैं कि आपको पहले किसी ने नहीं बताये होंगी चले वीडियो को सुरू करते हैं देखी आपने ड़ का प्रयोग भी देखा होगा और नुकता वाले ड़ का प्रयोग भी देखा होगा इन्हें हम नुकता भी केते हैं और तलविंदु भी केते हैं अब इन पर चर्चा करते हैं हमने कहीं सब्दू में इन डर्ध का प्रयूग भी देखा है और इनका भी प्रयूग देखा है अक्सर हम जाता तर इनका ही प्रयूग करते हैं जिसकार हम हिंदी गरत लिख लेते हैं प्रन्तु हमें यह पता नहीं रहता कि इनका प्रयूग कहा होना है इस वीडियो में हम इनी पर चर्चा करेंगे द ध का प्योग सब दिके पहले किया जाता है अर्थात द ध का प्योग सब दिके पहले किया जाता है उधारन के लिए धोलक धकन डालना आदि जबकि नुक्ता वाले ध का प्योग सब्द के बीच या अंत में क्या जाता है उधारन के लिए गड़वाल जोड़ना लड़ना आदि एसे सब्द होते हैं एक उधारन हम इसका भी लेते हैं एक तो हमने लिया है और दूसरा भी लेते हैं बार अब आपको यो समझ आ चुके होंगी यह नियम यो भूत ही मत्यपों नियम है प्रन्तु एक बात और है इनका प्रयोग समस्कित भासा में नहीं होता है जैसे उत्राग खंड उत्राखंड यह समस्कित का सब्द है इसमें हम इस धव पर नुक्ता या तलविंदू नहीं लगाते आपको अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्यक करें और इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक सेयर अवश्यक करें ताकि मैं आपको और अधिक कीमती जानकारी लेकर आऊंग